Sanity एक React एप्लीकेशन होती है और इसीलिए Sanity इतना अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस प्रोवाइड करती है। अपनी पोर्टफोलियो वेबसाइट को बनाते वक्त हम लोग Next.js and React का इस्तेमाल करेंगे ताकि हम लोग अपने फ्रंट एंड पर भी दिखा सकें कि एक्सपीरियंस जो है पेजेस में जब नेविगेट किया जा रहा है या फिर एक पेज को लोड किया जा रहा है उसके विदिन बहुत बढ़िया रहे। एक मॉडर्न अप्रोच से हम लोग इस पोर्टफोलियो वेबसाइट को बनाने वाले हैं। इसके लिए हम लोग Next.js की एक नई ऐप बनाएंगे, हम लोग देखेंगे उसमें किस तरह से Tailwind CSS का इस्तेमाल करना है और उसके बाद stay tuned for the way जो कि मैंने आपको बताया था, कम से कम मेहनत में हम एक बहुत बढ़िया पोर्टफोलियो वेबसाइट बनाएंगे चुटकियों में। वो तरीका भी सीरीज में आप लोगों को बताऊंगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, Next.js application को कॉन्फ़िगर करते हैं, उसके अंदर सारे पेजेस बनाते हैं अपनी वेबसाइट के। Let's get started.
So guys, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मेरा जो Sanity कोर्स वाला फोल्डर है वो कुछ इस तरह से, और ऐसा मेरा GitHub डेस्कटॉप दिख रहा है, यानी कि मैंने, अ, सारी की सारी जो फाइल्स थी वो पुश कर दी, ठीक है। आपको GitHub पे मिल जाएंगी, अगर आपने नहीं देखा अभी तक डिस्क्रिप्शन तो मेरे GitHub पे जाकर आप लोग github dot com slash CodeWithHarry पर जाकर ये कोड देख सकते हो, लिंक भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा आप लोग देखना, मैं सिंपली यहाँ पर करूँगा क्या कि एक फोल्डर बनाऊँगा और उसका नाम रखूँगा फ्रंट एंड, ठीक है, और नेक्स्ट फ्रंट एंड इस तरह से रखता हूँ, और Sanity बैकएंड। आप में से कई लोग कह रहे हो यार क्या कर रहे हो ये, तो मैं बताता हूँ क्या कर रहा हूँ। जो ये पूरी एप्लीकेशन है ना, जो ये पूरी की पूरी एप्लीकेशन है एक्सेप्ट डॉट गिट, और पूरी एप्लीकेशन मैं Sanity बैकएंड में डालूंगा नोड मॉड्यूल्स के साथ। तो मैं बस देख रहा हूँ मैं कोई गलत फोल्डर तो मूव नहीं कर रहा हूँ ना, नहीं कर रहा हूँ। Sanity बैकएंड के अंदर तो डालना ही है हमको ये, तो थोड़ा जूम इन कर लेते हैं ताकि थोड़ा ईजी हो हमें मूव करना। और इसको सारी 14 फाइल्स को पकड़ के मैं Sanity बैकएंड में डाल रहा हूँ, ये मूव हो गई, ठीक है। अरे स्कीमा तुम क्यों रह गए, तुम भी जाओ ना। क्या मैंने स्कीमा सेलेक्ट नहीं किया था, पता नहीं क्यों, ठीक है, नहीं किया होगा, ठीक है। Sanity backend. अब यहाँ पर हमारा नेक्स्ट फ्रंट एंड है। अब मैं आप लोग को नेक्स्ट स्टेप बनाकर दिखाऊंगा। अब देखो हो क्या रहा है, यहाँ पर चल क्या रहा है, ठीक है, कहानी को समझना, ठीक है। कहानी यहाँ पर ये कहती है कि जो आपका Next.js है वो Sanity से कनेक्ट करेगा, ठीक है। Next.js Sanity से कनेक्ट करेगा, Next.js front end होगा, Sanity जो आपका, अ, Sanity Studio है वो आपका बैक एंड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दी से क्या करेंगे हम लोग, क्रिएट नेक्स्ट स्टेप लिखेंगे, क्योंकि याद तो मुझे रहता नहीं है कुछ भी, ठीक है, आप लोगों को बता दूं पहले ही, मैं रटने वाला इंसान हूँ ही नहीं, ठीक है। यान क्रिएट नेक्स्ट स्टेप आप लोग करोगे और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि शिफ्ट राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर पावरशेल विंडो खोलेंगे और yarn create next app next front end ये लिखेंगे। और ये फोल्डर बना हुआ है पहले से, इसको हटा देता हूँ मैं, ठीक है, जस्ट आपको बता रहा था, ये फोल्डर हटा रहा हूँ अभी। अरे हट जा भाई, हाँ हट गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एंटर मारूंगा और यहाँ पर एक फोल्डर बन जाएगा जिसका नाम होगा नेक्स्ट फ्रंट एंड और इसके अंदर सारी की सारी फाइल से बना लेगा। जितनी देर में ये बना रहा है, आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे Sanity का बूस्टेड प्लान एक्सेस कर लेना। अब यार देखो, मैं शुरू से बता रहा हूँ आपको बूस्टेड प्लान एक्सेस कर लो, क्योंकि अगर वो प्लान ख़त्म हो गया तो आपको फिर बूस्टेड प्लान नहीं मिल पाएगा, आपको सारे फीचर्स नहीं मिल पाएंगे। Sanity dot I O slash CodeWithHarry पर जो ये आपको सारे के सारे doubled free included monthly usage मिल रहे हैं, देयर इज़ नो गारंटी कि ये फ्यूचर में मिलेंगे। तो यार इसको कॉपी करके आप सी एल आई में चला के अपना प्रोजेक्ट रेडी कर लो, क्या जाता है। और फिर अगर आपको बाद में भी कंटिन्यू करना है तो कर सकते हो, लेकिन यार कम से कम क्लेम तो कर ही सकते हो यार आप लोग, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आता हूँ, मेरा यहाँ पर ये बन चुका है फोल्डर, ठीक है, इसको बंद करते हैं। तो यहाँ पर देखो इसने मेरे लिए एक नेक्स्ट फ्रंट एंड ऐप बना दी, Next.js ऐप बना दी। Next.js एक React का फ्रेमवर्क है, अगर आपको नहीं पता तो। और मैं अगर आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा किस तरह से चीज़ें यहाँ पर की जा रही हैं, ठीक है। तो सबसे पहला काम जो हम लोग करने वाले हैं वो ये है कि सिर्फ इस नेक्स्ट ऐप को खोलेंगे और अभी के लिए हम Sanity को भूल जाएंगे, ठीक है, जस्ट अभी के लिए, ठीक है, अभी के लिए Sanity को भूल जाएंगे और सिर्फ Next.js ऐप पर फोकस करेंगे। अब आप यहाँ पर देखो एक पेजेस फोल्डर होता है, ठीक है। पेजेस फोल्डर के अंदर इंडेक्स डॉट जे एस है, ठीक है। मैं यहाँ पर यान, आ, मैं यहाँ पर आता हूँ और लिखता हूँ यान डेव, ठीक है। यान डेव से ये ऐप खुलेगी, वेलकम टू Next.js लिख कर आएगा, लेकिन मुझे ये पेज नहीं चाहिए, मैं अपना जो पेज है उसको डेफिनेटली कस्टमाइज़ करना चाहूँगा। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इंडेक्स डॉट जे एस में जाकर ये जो डिव लिखा हुआ है ना, इस डिव को हटाऊंगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा डिव डॉट, होम, ठीक है, और मैं लिखता हूँ this is index dot J S, ठीक है। और मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ div dot nav I am nav bar, ठीक है। और मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ स्पैन, और, अ, स्पैन के अंदर मान लो मैं लिखता हूँ I am home page, ठीक है। मैंने I am home page लिख दिया। अब देखो यहाँ पर M nav bar M home page आ गया, ठीक है, I am आना चाहिए था। अब इसमें क्या करेंगे, हम डेफिनेटली टेलविंड सी एस एस का इस्तेमाल करने वाले हैं, तो टेलविंड सी एस एस को इंक्लूड करेंगे। तो मैं जाऊंगा टेलविंड की वेबसाइट पर, Tailwind C S S Next J S. यहाँ पर मुझे बताया जा रहा है कि टेलविंड सी एस एस को अपनी Next.js एप्लीकेशन के साथ किस तरह से इंक्लूड करना है। तो मैं definitely yarn add minus D करूँगा, ठीक है, यान एड माइनस डी, इसको ज़रा स्टॉप करूँगा, यान एड और इसके बाद माइनस डी, आप लोग देख सकते हो ये कुछ इस तरह से आ, हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या कर रहा है ये N P X Tailwind C S S init minus P, इसको भी कर लेते हैं। अंधाधुन चला रहा हूँ यार इसको, ये जो सारी की सारी फाइल्स हैं इनको, ये फाइल कॉपी कर लूँगा, टेलविंड डॉट कॉन्फ डॉट, कहाँ गई Tailwind dot conf dot J S, ये रही, इसी को पेस्ट कर दिया मैंने, मैंने कहा पूरी पेस्ट कर दो इसको। इसके बाद ये कह रहा है globals dot C S S में ये तीन चीज़ें डाल लो, ओके जी, ये भी डाल लेते हैं, ठीक है। अगर आपको तेज़ लग रहा है ना तो पीछे करके देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Globals dot C S S में से ये हटाकर ये ऐड कर दिया, ये N P M run dev वही बता रहा है कि सर्वर चला लो। अब देखते हैं कि टेलविंड ऐड हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो ये कैसे पता चलेगा, सर्वर को स्टार्ट करना पड़ेगा। उप्स, मैं यहाँ पर लिखूँगा यार्न डेव, ठीक है। और कहीं मैंने ये फाइल को ओवरराइट तो नहीं कर दिया, अभी चला के कमांड नहीं, मैंने कैंसिल कर दिया उससे पहले, ठीक है। रिलोड करो और यहाँ पर देखते हैं कि टेलविंड ऐड हुआ कि नहीं। कैसे करेंगे, यहाँ पर मैं क्लास डालूंगा और उसका नाम मैं रखूँगा बी जी, बी जी ग्रे चार सौ। By the way, by the way, by the way, अगर टेलविंड सी एस एस इंटेलिजेंस किसी की इंस्टॉल्ड नहीं है, कृपया करके कर लो, ठीक है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें कि Tailwind C S S IntelliSense extension को इंस्टॉल कर लें, धन्यवाद, ठीक है। क्योंकि बाद में कमेंट्स आते हैं कि यार ये आपका आ रहा है, मेरा नहीं आ रहा है, ठीक है। मान लो मैं कलर रेड करता हूँ यहाँ पर, ठीक है, टेक्स्ट रेड होता है, सॉरी टेक्स्ट रेड क्लास होता है, टेक्स्ट रेड के बहुत सारे ये आ गए, तो मैं इसको ऐड करूँगा तो यहाँ पर आप देखो टेलविंड काम करना शुरू कर गई है, ठीक है। टेलविंड सी एस एस क्यों यूज़ कर रहे हैं यार, देखो Tailwind C S S, C S S का एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल देते हुए ज़्यादा से ज़्यादा कन्वीनियंस देता है। आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप फ्रेमवर्क यूज़ कर लो या आप डायरेक्टली सी एस एस लिख लो। मेरे हिसाब से डायरेक्टली सी एस एस लिखना थोड़ा सा आपको मेहनत वाला काम लगेगा और थोड़ा सा मेंटेनेबिलिटी उसकी थोड़ी सी कम होती है, लेकिन टेलविंड सी एस एस में क्या होता है, आपकी एच टी एम एल के अंदर यूटिलिटी क्लासेस आप ऐड करते जाते हो और आप सी एस एस भी लिख सकते हो और आप उसको बहुत हाईली कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। जैसे कि मान लो आपको हाइट देनी है सिक्सटीन पिक्सल, तो आप इसके जस्ट इन टाइम कंपाइलर का इस्तेमाल कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें हम लोग देख लेंगे, ठीक है। अभी के लिए आप लोग जो है इसको इस तरह से ऐड कर लो, मैं और आप एक पेज पर हों बस, अभी के हिसाब से बस उतना काफ़ी है, ठीक है। हमने यहाँ पर अब पेजेस बनाने हैं सारे। हमारी एप्लीकेशन के अंदर एक होम पेज है, ठीक है। तो पेजेस बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पेजेस बनाने से पहले क्या करेंगे, सबसे पहले ये बता देता हूँ। आप लोग क्या करना, E S seven React Redux करके एक एक्सटेंशन होती है, दिखाता हूँ। E S seven React Redux GraphQL snippets, ये है क्या, React Redux GraphQL snippets, मैंने इंस्टॉल कर रखी है वो by the way. React Redux React Native snippets, यही है क्या एक्सटेंशन। एक्चुअली कभी कभी मैं बहुत सारी एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लेता हूँ, पता नहीं चलता कौन सी वाली क्या है, ठीक है। देखो इसके स्निपेट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, स्निपेट्स, स्निपेट्स कहाँ हो तुम, अच्छा स्निपेट्स का भी पेज है। तो ये देखो, ये लिखोगे तो ये आ जाएगा, ये लिखोगे तो ये आ जाएगा, ये सारे स्निपेट्स इन्होंने दिए हुए हैं। आर ए एफ सी ई इसमें होता है क्या? हाँ इसी में होता है, यही है, यही है, यही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इंपोर्ट मॉड्यूल करना है तो I am P लिखोगे तो इस तरह से इंपोर्ट हो जाएगा मॉड्यूल, I am N लिखोगे तो इस तरह से ये वाला इंपोर्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ देख सकते हो आप एक बार, इस पर it's worth spending time on, ठीक है। तो इसको बंद करूँगा और यहाँ पर ये इंस्टॉल कर लेना आप, देख लो नाम ये seven plus React Redux React Native snippets, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख लेना। अब क्या करेंगे हम लोग, वापस आएंगे यहाँ पर, ठीक है, और पेजेस बनाएंगे। पेजेस सबसे पहला मैं कौन सा बनाना चाहूँगा, ब्लॉग, एक फोल्डर बनाऊंगा। अब आप कहोगे चल क्या रहा है भाई, क्या चल रहा है, ठीक है। तो Next.js के अंदर डायनामिक रूट्स होते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ।
और ये जो मैं अभी बोल रहा हूँ ना, मैं रुक रहा हूँ अभी यहाँ पर, मैं इसलिए रुक रहा हूँ क्योंकि ये जो चीज़ है ना, ये आपको शायद आपके मन में ये बात आएगी यार छोड़ो पता नहीं क्या क्या चल रहा है यहाँ पे, तो मैं छोड़ के जा रहा हूँ। मेरी बात मानो, फॉलो करो, फॉलो करो, बैठो, नहीं जा रहे हो कहीं पे, ठीक है, बैठो यहीं पर और सुन लो मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। देखो क्या है कि हम लोग इसको जैसे जैसे करेंगे ना वैसे वैसे समझ में आएगा। अब देखो मैं इतने सिंपली आपको बताऊंगा, Next.js मैंने लिखा है यहाँ पर, और मैं सिंपली यहाँ पर Next.js का डायनामिक रूट्स के बारे में आप लोगों को बताना चाहता था, ठीक है। डायनामिक रूट्स आ गया। अब ज़रूरी नहीं है आप इसको शुरू से पढ़ो, पढ़ोगे तो डेफिनेटली अच्छा है, बट जस्ट मैं आपको बताता हूँ कि कॉपी पेस्ट किस तरह से आपको बहुत ईजीली सिखा सकता है। अब देखो ब्लॉग के अंदर मैं क्या करूँगा, स्लग डॉट जे एस बनाऊँगा, ठीक है। ये फॉर्मेट आप देखना क्या मैंने यूज़ किया है, स्लग डॉट जे एस मैंने पेस्ट किया। अब यहाँ पर आप देखो P I D is equal to router dot query, ठीक है। तो मैं इसको राउटर डॉट स्लग कर दूंगा, ठीक है। P I D is equal to router dot slug और पोस्ट। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर मैं जाऊँगा यहाँ पर स्लैश ब्लॉग स्लैश दिस, ये कह रहा है can't destructure this from this of router dot slug as it is undefined, तो हमें यहाँ पर स्लग करना पड़ेगा। और अभी मैं इसको रिलोड करूँगा तो यार मैंने गलती कर दी, जो राउटर डॉट क्वेरी है उसमें से मुझे निकालना है स्लग, ठीक है, क्योंकि जो राउटर डॉट क्वेरी होती है वो एक ऑब्जेक्ट होता है जिसके अंदर स्लग आएगा, ठीक है। तो मैं इसको रिलोड करूँगा तो देखो पोस्ट दिस यहाँ पर आ गया। अगर मैं यहाँ पर पोस्ट दैट लिखूंगा तो दैट आ जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर मैं जो भी स्लग लिखूंगा वो यहाँ पर आ जाएगा और फिर मैं Next.js में डेटाबेस से निकाल सकता हूँ अपने उस पोस्ट को, ठीक है। और डेटाबेस से मुझे निकालने की ज़रूरत नहीं है, वो काम Sanity करेगा, ठीक है, वो मेरा काम नहीं है, ठीक है। अब Sanity को उससे कैसे कनेक्ट करना है ये एक सवाल है, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन मैं बाकी के पेजेस भी बनाना चाहता हूँ। तो अभी के लिए हमारा एक तो होम पेज है और एक हमारा ये वाला पेज है। चलो यार ये सब तो ठीक था, इसमें हम लोग और भी एंड पॉइंट्स ऐड कर लेंगे। अभी हमारे पास होम पेज है और ब्लॉग पेज है, लेकिन यार इसको बैठ के बनाएगा कौन, क्या ये फ्रंट एंड का ट्यूटोरियल नहीं यार। अब मैं आप लोग को एक बात बताता हूँ, और रिसेंटली मैंने अपना ओपिनियन इस चीज़ को लेके चेंज किया है, रिसेंटली मतलब एक साल में। पहले मैं क्या सोचता था कि यार मैं सारी की सारी जो फ्रंट एंड है वो खुद से बनाऊँ, ठीक है, ये मेरा मेरी सोच हुआ करती थी। बट अभी मैंने अपनी सोच को थोड़ा सा चेंज किया और मुझे लगता है कि यार अगर हमें एक टेम्पलेट मिल जाए, चाहे वो पेड भी क्यों ना हो। अब मैं पेड टेम्पलेट सबको रिकमेंड नहीं करता हूँ, और मैं ये कहूँगा आप लोगों से कि बहुत सारी फ्री टेम्पलेट्स भी ऑनलाइन अवेलेबल होती हैं, बस ढूंढने वाला होना चाहिए। अगर वो आप अपने प्रोजेक्ट्स में इनकॉर्पोरेट करते हो तो आपकी बहुत सारी मेहनत बच जाती है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको फ्रंट एंड डिज़ाइनिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, बट ज़रा सोचो कि यार आपके पास एक वीक का प्रोजेक्ट है, क्लाइंट इंतजार कर रहा है और आप बैठ के यहाँ पर डिज़ाइनिंग कर रहे हो कि यार जो स्लाइडर है वो इधर आना चाहिए या इधर आना चाहिए। तो आप उस सारे झंझट से बचकर सिर्फ बैक एंड की कोडिंग कर सकते हो और अपना जो कैरियर है उसमें टाइम बचा सकते हो। अब अगर आप, आपका काम सिर्फ प्योर फ्रंट एंड डेवलपर है तो चीज़ें आपको देखो आनी तो चाहिए, अगर आप बैक एंड भी हो डेवलपर तो आपको आनी तो चाहिए, बट मेरे हिसाब से अगर हम एक टेम्पलेट का इस्तेमाल करते हैं तो टाइम बच जाता है। और इस कोर्स में मैं आपको वो करके दिखाने वाला हूँ कैसे किया जाएगा, ठीक है। तो मैं पोर्टफोलियो वेबसाइट टेम्पलेट्स, ठीक है, ये सर्च करूँगा एंड let's see यार कि कुछ अगर हमको मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। और फ्री टेम्पलेट लिखूंगा, ठीक है, फ्री टेम्पलेट।
और यहाँ पर पोर्टफोलियो वेबसाइट की कोई फ्री टेम्पलेट मैं खोज रहा हूँ। एक ये टेम्पलेट मुझे मिली है, मैंने दो तीन सर्व करी थी, आप भी कर लेना अगर आप करना चाहते हो, लेकिन मुझे ये टेम्पलेट मिली है और ये लग रहा है फ्री भी है, ठीक है। तो लाइव प्रीव्यू लेके देखते हैं इसका, ये काफ़ी बढ़िया टेम्पलेट है यार। देखो मैंने ये चूज़ करी है, मुझे बहुत बढ़िया लग रही है। आप देख रहे हो इसमें कितना बढ़िया है सब कुछ, ठीक है। और लग रहा है कि हाँ यार कोई चीज़ है। यहाँ पर आप अपने सारे प्रोजेक्ट शोकेस कर सकते हो। आ, ये मुझे काफ़ी बढ़िया लग रही है, ठीक है। यहाँ पर हम काउंटर भी लगा सकते हैं फ्यूचर में और ये सही काम करेगी, ठीक है। और नीचे अगर हम देखें तो इसके अंदर ब्लॉग भी है, तो इसको चूज़ करने का एक रीज़न ये है कि यहाँ पर ब्लॉग की टेम्पलेट भी मौजूद है, ठीक है। दिस इज़ ग्रेट यार, ये मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, ठीक है। Next post, previous post, author के बारे में, तो यार बढ़िया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको डाउनलोड करते हैं, ठीक है। देखते हैं फ्री है कि नहीं, आई होप कि पेड ना हो ये, ठीक है। I don't know to be honest. तो डाउनलोड मी पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पर कुछ कुछ चल रहा है और ये कह रहा है price dollar zero, name of fair price, I want this, can I get it for dollar zero, क्योंकि ये फ्री में लिखा हुआ है, गिव मी एज गिफ्ट। तो मैं यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालता हूँ और देखता हूँ कि ये मेरी ईमेल पे आती भी है टेम्पलेट की नहीं आती है। I update you. तो यार एक बहुत ही अच्छी खबर ये है कि ये मुझे मिल गई है template, let me extract it, ठीक है। एक्सट्रैक्ट टू एटम, यार ये लिंक कॉपी कर लेते हैं ताकि सब लोगों के लिए आसान हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर red pixel themes dot com slash ये बढ़िया थीम है यार, ये मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है, ठीक है। इसमें अवेलेबल दो पेजेस हैं सिर्फ, एंड I guess दो से ही हमारा काम हो जाना चाहिए, बाकी पेजेस हम लोग इसी को एडिट करके बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये टेम्पलेट मुझे काफ़ी सही लग रही है, एकदम क्लीन लग रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हम आएंगे इसमें अपने एटम वाले फोल्डर में, तो यहाँ पर मैं atom V two point zero point zero ये वाला जो फोल्डर है, मैं काम करता हूँ इसको ना कैपिटल में ले लेता हूँ और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कैपिटल में लिख दूँगा एटम टेम्पलेट वी डाउनलोडेड, ठीक है। और इसको मैं डिलीट कर दूंगा बाद में। मैं इनफैक्ट एक काम करता हूँ, इसको ना Sanity कोड्स के बाहर ही रखता हूँ, एटम टेम्पलेट वी डाउनलोडेड। इसके अंदर कोई बड़ी वो तो नहीं है ना, नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर Sanity बैकएंड और नेक्स्ट फ्रंट एंड, ये एटम जिप जो है ये भी बाहर डाल देता हूँ, क्योंकि जो, जो चीज़ प्रोजेक्ट से रिलेटेड नहीं है। अरे ये क्या हुआ यार, कंट्रोल एक्स करा था, कंट्रोल we भी किया था, बाहर क्यों नहीं आई? हाँ अब आ गई, ठीक है। तो नेक्स्ट फ्रंट एंड के अंदर ही डाल देता हूँ भी यार, मैं भी क्या क्या कर रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। एक काम करता हूँ, एटम टेम्पलेट के अंदर देखता हूँ क्या क्या है, ठीक है। इसको एक नए वी एस कोड प्रोजेक्ट बनाकर एज अ नया वी एस कोड प्रोजेक्ट खोलकर, ठीक है। क्या मैं यहाँ पर लाइव सर्वर चला सकता हूँ index dot H T M L खोल कर? क्या ये टेलविंड सी एस एस में है, ये भी देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग अगर देखोगे तो टेलविंड सी एस एस में ये हाँ है, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पर टेलविंड सी एस एस लिखी हुई है। और एक चीज़ और जो मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है कि यहाँ पर कुछ स्क्रिप्ट्स भी लोडेड हैं, कोई बात नहीं, उनको भी हम लोग लोड कर लेंगे अपने नेक्स्ट हेड के अंदर, ठीक है। तो जो हमारा नेक्स्ट हेड है उसके अंदर ये चीज़ डाल देंगे और ये सारी चीज़ें भी कर लेंगे। लेकिन अभी बस ये देखते हैं कि यार गो लाइव करके खुल रही है कि नहीं।
कूल यार कूल, ये खुल रही है। बाय द वे मैं लाइव सर्वर यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप लोग को नहीं पता तो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पोर्टफोलियो में जाऊँ तो इसने मुझे नीचे स्क्रॉल कर दिया। बाय द वे एक बैक टू टॉप का बटन भी होता तो सही रहता। चलो बना लेंगे, हम लोग बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। वाह, लोकेशन भी डाल सकते हैं यहाँ पर, आप अपना ईमेल भी डाल सकते हैं, विच इज़ ग्रेट यार, मतलब बढ़िया है, ठीक है। तो ये टेम्पलेट तो यार मज़ा आ गया सच बताऊँ तो। इसको फ़ोन में देखो यार, रिस्पॉन्सिव नहीं हुई तो बड़ा गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर ऐसे रखता हूँ, ठीक है। थोड़ा जूम करता हूँ यहाँ पर, ज़्यादा ही कर दिया मैंने, हाँ। अब मैं देखता हूँ फ़ोन में कैसी है। कोई फ़ोन सेलेक्ट करता हूँ, आईफोन 12 प्रो। वाह वाह वाह, I am impressed, I am impressed यार, बढ़िया यार बढ़िया। यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए था ज़िंदगी में। देख रहे हो आप लोग? हाँ यार, अब आया मज़ा यार, अब आएगा मज़ा, अब आएगा मज़ा, अब मज़ा आएगा ना भिड़ू। तो यार बढ़िया हो गया। यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो लगाओगे, ठीक है, हेलो I am अपना नाम लिखोगे, लेट्स कनेक्ट यहाँ पर अपने सारे लिंक्स लगाओगे। वाह यार, ये टेम्पलेट बढ़िया है, ठीक है। यहाँ पर भी आप लोग अपना नाम लिख सकते हो, या फिर मे बी आप लोग कुछ और लिख सकते हो, you can be creative about it, ठीक है। यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं जिस पर आप क्लिक करोगे अगर, तो आप ब्लॉग में जाओगे तो यहाँ पर आपके सारे ब्लॉग पोस्ट आप लिख सकते हो। आप लोड मोर का ऑप्शन लगा सकते हो यहाँ पर, कोई भी इंसान क्लिक करेगा उस पर तो और ब्लॉग पोस्ट लोड होते जाएंगे आपके। तो यार बढ़िया है, स्काई इज़ द लिमिट। अब ये कह रहा है can not get slash post, I guess ये post dot H T M L है, हाँ post dot H T M L है। कोई बात नहीं, वो सारे काम हम लोग कर लेंगे, उसकी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अगर मैं इसको खोलूँ लाइव सर्वर में, server is now offline, go live करूँ, क्या पोस्ट खुलेगा? हाँ खुल गया, ठीक है, बढ़िया। तो post dot H T M L है, ये स्लैश पोस्ट है, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है इन्होंने। मैं एक चीज़ देखना चाहता हूँ कि यार इन्होंने ये कोड को फॉर्मेट करने के लिए क्या इस्तेमाल किया हुआ है, मैं ये देखना चाहता हूँ। और अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूँ, हो जा भाई स्क्रॉल, कहाँ गया कोड? तो यार इन लोगों ने हाईलाइट डॉट जे एस जो है उसको यूज़ किया हुआ है, ठीक है, बढ़िया यार, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पर इन्होंने atom one dark min dot C S S भी एक ऐड की हुई है, ये क्या है, ठीक है। ये सारी सी एस एस फाइल्स भी अगर आप लोग चाहो तो ऐड कर सकते हो, कोई इतनी बड़ी चीज़ है नहीं है, ठीक है। सो आई होप कि यार अभी सब कुछ आप लोगों को क्लियर होगा। आने वाले वीडियोस में इसको और स्ट्रक्चर करेंगे, लेकिन मज़ा आएगा कि नहीं यार नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ यार, क्योंकि अभी जो हमारी वेबसाइट का लेवल है वो बहुत ऊपर जाने वाला है, ठीक है। और हम Sanity से जब इसको कनेक्ट करेंगे तो ये चीज़ एक अलग ही लेवल पर पहुंच जाएगी। सो यार दोबारा बोल रहा हूँ आपसे, Sanity का बूस्टेड प्लान ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि बाद में अगर आपको नहीं मिला तो मुझे बुरा लगेगा। और उसी के साथ साथ यार इस Playlist को भी एक्सेस कर लेना, क्योंकि इसी में इन ऑर्डर मैं वीडियोस डालने वाला हूँ। अभी के लिए इस video में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.